हाउसिज का क्या अर्थ होता है या आज किस वीडियो में सीख लेते हैं हाउसिज का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है एक तो हाउस का प्लूरल यानि बहुवचन होता है हाउसिज यानि कि एक से ज्यादा हाउस को हम हाउसिज गहते हैं और house का अर्थ होता है भवन, मकान, राजकुल, राजगराना, घर या आवास तो एक से ज़्यादा भवनों को, मकानों को, राजकुलों, राजगरानों, घरों या आवासों को हम houses गह सकते हैं इसके इलावा house का इस्तेमाल verb की रूप में भी किया जाता है तो वर्ब के रूप में house का इस्तेमाल जब हम present indefinite tense में he, she, it या singular third person के साथ करते हैं तो rule के according इसके साथ हम ऐस लगाते हैं जिससे houses बनता है और houses का आर्थ होता है कि house करता है या करती है और house करने का आर्थ होता है घर में रहना, मकान देना, घर देना, आश्रे देना, घर दिलाना, टिकाना या रखना तो houses का आर्थ होआ कि घर में रहता है या रहती है मकान देता है या देती है, घर देता है या देती है या इसी तरीके से रखता है या रखती है जैसे कि एगर आप ये कहना चाहें कि यहां आसपास के कुछ घर बहुत पुराने हैं तो आप कहेंगे some of the houses around here are very old या अगर आप ये कहना चाहें कि इस शेत्र में घर बहुत महंगे हैं तो आप कहेंगे houses are very expensive in this area houses are very expensive in this area या अगर आप ये कहना चाहें कि इस पुराने घरों का नविनी करन करता है और उन्हें लाब पर बेचता है तो आप कहेंगे अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब क करें और बैल आइकन को प्रेस करें